रामायण की पात्र त्रिजटा स्मरण है आपको। अशोक वाटिका में माता सीता के साथ परछाई की तरह रहने वाली त्रिजटा यूँ तो राक्षस कुल की थी, किंतु गुण उनके सात्विक थे। त्रिजटा राक्षसी को लंकापति रावण ने माता सीता की रखवाली के लिए रखा था, किंतु आपको तो ज्ञात है कि राक्षसी त्रिजटा रावण की कैद में माता सीता को बार बार दिलासा देती थी और कई बार रावण के प्रकोप से माता सीता को बचाती भी थी। लेकिन क्या आप जानना चाहेंगे कि आखिर रावण से युद्ध में जीतने के बाद राक्षसी त्रिजटा का क्या हुआ? चलिए सुनते हैं त्रिजटा को लेकर एक रोचक कथा। रामचरितमानस वाल्मीकि रामायण में राक्षसी त्रिजटा का वर्णन मिलता है, किंतु दक्षिण एशियाई देशों में रामायण के अलग अलग संस्करण में उनका उल्लेख कई बड़े रूप में हुआ है। कथा अनुसार जब रावण ने वन से अपहरण कर मां सीता को अशोक वाटिका में लाया था तो तमाम राक्षसियां उन्हें तरह तरह से परेशान करती थी, लेकिन उनमें से केवल एक राक्षसी त्रिजटा ही थी जो उन्हें न केवल राक्षसियों से बचाती थी बल्कि पति वियोग में दुखी माता सीता को ढांढस भी बढ़ाती थी। रामचरितमानस और रामायण में त्रिजटा को विभीषण की बेटी और लंकापति रावण की भतीजी बताया गया है। अपने पिता विभीषण की तरह ही वो भी राम भक्त थी। मानस में उल्लेख मिलता है कि रावण की पत्नी मंदोदरी ने उन्हें खास तौर पर माता सीता की देखरेख के लिए रखा था। लंका में जब राम रावण युद्ध हो रहा था तब त्रिजटा अपने सूत्रों से मिल रही तमाम जानकारियों को माता सीता तक पहुंचाती थी। कई बार जब रावण ने माया के जरिए सीता को भरमाने की कोशिश की तब भी त्रिजटा माता सीता के लिए सहायक बनकर आई। एक बार उन्होंने माता सीता को अपने स्वप्न के बारे में बताया, जिसमें उन्होंने युद्ध में राम को विजय पाते हुए देखा। रावण की कैद में जब माता सीता के लिए विरह को सह पाना मुश्किल हो रहा था, तब त्रिजटा ने बुद्धिमानी से सीता की कई मौकों पर रावण के षड्यंत्र से रक्षा की। बाल रामायण में त्रिजटा के बारे में कहा गया है कि युद्ध समाप्त होने के बाद वो माता सीता के साथ पुष्पक विमान में अयोध्या आई थी। इंडोनेशिया की काकविन रामायण में युद्ध के बाद माता सीता द्वारा बहुमूल्य उपहार देने की बात सामने आई है, जबकि थाई रामायण रामकियेन में हनुमान से त्रिजटा के विवाह की बात कही गई है। जावा, सूडान में रामायण के कठपुतली नाटकों में त्रिजटा को हनुमान की पत्नी के तौर पर दिखाया जाता है।
माना जाता है कि वाराणसी में त्रिजटा का मंदिर है, जहां माता सीता के कहने पर वो युद्ध के बाद चली गई थी और उन्हें वहां मोक्ष की प्राप्ति हुई थी। इसलिए आज भी महिलाएं त्रिजटा के मंदिर में मूली और बैंगन का चढ़ावा चढ़ाती हैं। तो दोस्तों, आपको आज की ये कथा कैसी लगी? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिए और इस कथा को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए।